ठंड का मौसम आते ही मार्केट में हरी पत्तेदार सब्जियाँ आने लगती हैं। तो दोस्तों, आज मैं उन्हीं हरे पत्तेदार सब्जियों का आज आपको बहुत ही स्पेशल पराठा बनाना बता रही हूँ, जो कि बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी है। और विंटर सीज़न तो वैसे भी हेल्दी माना जाता है दोस्तों, और इतनी सारी ग्रीन वेजिटेबल इस समय आती है, सभी सब्जियों का हमें भरपूर उपयोग करना चाहिए, खाना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं ये ग्रीन कलर के पराठे मैंने किसके साथ बनाए हैं। बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी, और इस भाजी को, इस ग्रीन वेजिटेबल को आपको अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। ये है दोस्तों बथुआ की भाजी। हम सबके यहाँ बहुत आसानी से मिलती है और सिर्फ ये ठंड के मौसम में ही मार्केट में आती है। बथुआ की भाजी इसे मैंने तोड़ लिया है, पत्तियाँ पत्तियाँ तोड़ कर रखी है, सभी डंडियों को मैंने अलग कर दिया है। तो बहुत ही पौष्टिक होती है, भरपूर मात्रा में इसमें आयरन होता है, विटामिन्स होते हैं और ढेर सारे इसमें मिनरल्स होते हैं। कई बार बच्चे हरी पत्तेदार सब्जियों को खाना पसंद नहीं करते, चाहे पालक हो, चाहे मेथी हो, चाहे बथुआ हो। तो क्यों ना हम भरपूर मात्रा में इन पत्तियों का उपयोग करके इनसे गर्मा-गर्म पराठे बच्चों को दें। चाहे तो आप टिफ़िन में दें, आप इन्हें लंच में दे सकते हैं, या फिर किसी समय नाश्ते में भी आप बथुए के आटे के पराठे बना सकते हैं। आधा किलो बथुआ लिया था जिसे मैंने साफ करा है, तो इतनी क्वांटिटी के बथुए की पत्तियां इकट्ठी हुई हैं। दो बार पानी से धो लिया था, बस गैस के ऊपर मैंने इसे पानी में थोड़ा सा भाप में पकाने रख दिया है। गेहूं का आटा लिया है दोस्तों, एक बड़ा कटोरी मैंने गेहूं का आटा लिया है। हम बथुए की भाजी की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा रख रहे हैं दोस्तों, ताकि ये पराठा बहुत ही हेल्दी बने। तो एक बड़ा कटोरी मैंने गेहूं का आटा लिया है, वन फोर्थ कटोरी मैंने यहाँ पर बेसन लिया है। बेसन से पराठे बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। एक चम्मच मैंने नमक डाला है, आधी छोटी चम्मच से कम हल्दी पाउडर ताकि कलर अच्छा आए। और सूखे मसालों में हल्दी, लाल मिर्ची, धनिया पाउडर डालेंगे और साथ ही आधी छोटी चम्मच हम इसमें गरम मसाला डालेंगे ताकि पराठे बहुत ही टेस्टी बने और सभी लोग इसे बड़े ही चाव से खाएं। इस तरह से पराठे दोस्तों यदि आप चाय के साथ भी खाएंगे ना तो भी आपको बड़ा मज़ा आएगा। एक बड़ा चम्मच मैंने तिल डाला है, तिल जिसे हम इंग्लिश में सीसम सीड भी कहते हैं। तिल का उपयोग हमें ठंड के मौसम में ज़रूर करना चाहिए, बहुत ज़्यादा मात्रा में तिल में कैल्शियम होता है और हमारे शरीर में गर्मी देती है। इसके अलावा मैंने हींग लिया है दोस्तों, वन फोर्थ टीस्पून हींग डाला है। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को अब हमें क्रश करना है। धनिए को बारीक काट लेंगे और अदरक, लहसुन, हरी मिर्च को हम मोटा-मोटा कूट लेंगे। इस बीच बथुए की जो भाजी है दोस्तों अच्छी तरह से पानी में भपा गई है। हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, ओवर कुक नहीं करना है। मुश्किल से मैंने चार से पाँच मिनट इसे रखा है। और पानी भी आप देख सकते हैं दोस्तों, कभी भी भाजी के पानी को ना फेंकें, सभी पोषक तत्व इस पानी में है। तो जब भी उबालें दोस्तों पानी की क्वांटिटी बहुत कम रखें। मैंने मात्र आधा कप पानी इन भाजियों को पकाने के लिए रखा था और उस पानी को छान लिया है, जिसे मैं अभी आटे को माड़ने में यूज़ करूँगी।
भाजी जैसे ही ठंडी हुई दोस्तों, मैंने उसका पेस्ट तैयार कर लिया है। आटे में बारीक कटा हरा धनिया डालेंगे, अदरक, लहसुन, बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। तो इतनी चीज़ें मैंने आटे में मिक्स कर दी हैं, सभी मसाले, बेसन, गेहूँ का आटा, हरा धनिया, हरी मिर्ची और अदरक लहसुन का पेस्ट। और जो हमारी बथुए की भाजी है दोस्तों, उसका भी पेस्ट अब हमारा तैयार हो गया है। तो धीरे धीरे बथुए की भाजी के पेस्ट को हमें आटे में डालते जाना है, मिक्स करते जाएँ और ज़रूरत पड़ेगी उसके हिसाब से ही हम पानी डालेंगे। पहले तो दोस्तों हमने जो भाजी को थोड़े से पानी में उबाला है, उस पानी को मैंने फेंका नहीं है। उस पानी का यूज़ आपको इस आटे को माड़ने में करना है। कभी भी हरे पत्तेदार या कोई भी सब्जियों के पानी को ना फेंके, बहुत ही पौष्टिक होता है। तो धीरे धीरे करके ही मैं इस पानी को आटे में डालती जाऊँगी और बढ़िया अच्छा डो तैयार कर लेंगे। बहुत ही हेल्दी है दोस्तों, बच्चों को ज़रूर दे। किसी ना किसी रूप में आप इस हरी पत्तेदार सब्जियों को ज़रूर खुद भी खाएँ, घर के सभी सदस्यों को दें, बड़ों को दें, बूढ़ों को दें और साथ ही बच्चों को भी दें। आप चाहें तो इसी आटे से बथुए की पूड़ी भी बना सकते हैं। तो कई बार मैं पूड़ी भी बनाती हूँ, परंतु कई बार पूड़ी बहुत ऑयली हो जाती है दोस्तों, और ये ऐसा पराठा है जिसे आप भी खा सकते हैं। बिल्कुल आधी छोटी चम्मच मैंने थोड़ा सा तेल डाला है दोस्तों, और आटे को इस तरह ऊपर से तेल लगाकर रख दिया है। आप चाहें तो अभी गर्मा गर्म पराठे बना सकते हैं या आटे को मार कर भी रख सकते हैं। तो बस मैंने भी इसमें गेहूँ के आटे का पलथन डाल दिया है, और बस अब हम इसकी छोटी छोटी सी लोइयाँ तोड़ लेंगे और लोइयाँ तोड़ लेंगे। और साथ ही दोस्तों यदि आपके यहाँ मान लीजिए कि थोड़े से छोटे साइज़ के पराठे बनते हैं, पतले पराठे बनते हैं, तो लोई और छोटी कर सकते हैं। कई लोगों के घर में थोड़े बड़े साइज़ के पराठे बनाए जाते हैं तो लोई का साइज़ बड़ा भी कर सकते हैं। तो ये बहुत ही हेल्दी बथुए की भाजी दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में जो आयरन की जिनको कमी है उन्हें तो ज़रूर खाना चाहिए। वैसे तो आप इसकी सब्ज़ी बनाकर भी खाएं, परंतु बथुए की भाजी, मेथी की भाजी यदि बच्चों को देते हैं तो वे बिल्कुल भी नहीं खाते हैं, तो क्यों ना हम इसके पराठे बनाकर उन्हें दें। और आप देख सकते हैं मैंने पत्तियों का भरपूर इस्तेमाल किया है, भरपूर बथुए की भाजी के पेस्ट को इस गेहूं के आटे में मिक्स किया है। और इसे बेलने में कोई परेशानी नहीं होती, जैसे हम चपाती बेलते हैं ना दोस्तों, बस वैसे ही आपको इसे बेल लेना। ज़रूरत पड़े तो गेहूं के आटे का पलथन लगा ले। आप चाहें तो इस पराठे को जैसे हम ट्रायंगल बेलते हैं, तिकोना पराठा, स्क्वायर पराठा, अपने शेप का कोई भी पराठा बेल सकते हैं। गोल पराठा बनाना है दोस्तों तो पहले इसे रोटी जैसा बेल लें, बीच में थोड़ा सा तेल लगाएं, चारों तरफ मैंने तेल लगा दिया है, हल्का सा आटा स्प्रिंकल कर दिया। इससे क्या होता है दोस्तों, लेयर अच्छी खुलती है। और बस इस तरह से इसे लपेट लें, चुन्नट टाइप की जैसे हम बनाते हैं ना दोस्तों, और इसे गोल कर लें और फिर हम इसे बेलना शुरू करेंगे कुछ इस तरह से।
और जैसे हम रोटी बेलते हैं, वापस इसे बेल लेंगे। आप चाहें तो ट्रायंगल, स्क्वायर अपने पसंद का कोई भी शेप का बना सकते हैं। बच्चों को अच्छे शेप का बना कर दें तो बड़े ही चाव से खाते हैं। बड़ों को बना के दें, अपने घर के जो वृद्ध व्यक्ति हैं उन्हें भी आप दे सकते हैं ताकि भरपूर मात्रा में बथुए की भाजी अपने शरीर में जाए। और दोस्तों, जैसे ही मैंने इसे तवे पर डाला है गैस की फ्लेम को अब मैंने मीडियम कर दिया। तवे पर मैंने एक ड्रॉप तेल का लगा दिया था ताकि थोड़ी सी ग्रीसी हो जाए तवा और मुझे सेकने में आसानी हो। इस बीच मैंने दूसरे पराठे को भी बेल लिया है। रोटी का जैसे गोल बेलें, फिर थोड़ा सा तेल लगाकर चारों तरफ इसे फैला दें। ये देखिए कुछ इस तरह से। और बस पराठे बेलती जा रही हूँ और जो पराठे तवे पे सिक रहे हैं पहले इसे दोनों तरफ से आपको अच्छा बढ़िया सेक लेना है, उसके बाद ही तेल लगाएं। पहले से तेल ना लगाएं, दोनों साइड सिकने के बाद ही आप चाहें तो घी भी लगा सकते हैं, ऑलिव ऑयल भी लगा सकते हैं, अपने पसंद का जो भी आप लोग ऑयल खाते हैं। वैसे तो ठंड के मौसम में दोस्तों हमें सरसों का तेल ज़रूर खाना चाहिए, मस्टर्ड ऑयल बाकी सभी तेलों से फ़ायदा करता है। तो मैं तो ठंड के मौसम में ज़्यादातर सरसों का तेल ही इस्तेमाल करती हूँ। बच्चों के लिए चाहें तो आप घी में भी सेक सकते हैं, बटर में भी बच्चों के लिए सेक सकते हैं, परंतु हम बड़ों को घी बटर ज़्यादा नहीं लेना चाहिए, नुकसान करता है एज के साथ साथ। गर्मा गर्म बथुए का पराठा बनकर तैयार है। इस बीच मैंने दूसरे पराठे को भी बेल लिया है। बस इसे भी मैं दोनों तरफ से सेक लूँगी और उसके बाद मैं इसमें तेल लगाऊंगी। तो इस पराठे को आप रायते के साथ खा सकते हैं। दोस्तों, ये जो बथुए का हमने पेस्ट तैयार किया है ना, इसी को आप दही में मिलाकर बथुए का रायता भी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो बस दोनों तरफ से अब तेल लगाना है आपको इसमें और थोड़ा थोड़ा सा इस चम्मच की सहायता से हल्का हल्का सा इसे दबाते रहें। अभी आप देखिएगा दोस्तों, अच्छे से अगर आप इसे सेकेंगे ना तो बिल्कुल रोटी के जैसा ही ये पराठा फूल जाता है। आप देख सकते हैं ये पराठा बढ़िया अच्छा गेंद के जैसे फूल गया है, इतना फूला हुआ पराठा है ये देखिए दोस्तों। तो जहाँ से आ, हल्का हल्का किनार किनार आप दबाते जाएं, अपने आप ही यह फूलता जाता है, बिल्कुल गेंद के जैसा, बिल्कुल गुब्बारे जैसा हमारा पराठा फूल गया है और बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों। तो आप भी अपने घर पर ज़रूर बनाएं दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो इसे आप सब्जी के साथ भी खा सकते हैं, चाय के साथ, अचार के साथ खाएं, या मेरे जैसे इस तरह मैंने जो दही तैयार किया, एक कटोरी ताज़ा दही लिया है और बथुए का पेस्ट मैं हमेशा थोड़ा ज़्यादा बना कर रखती हूँ। दो चम्मच बथुए का ये जो हमने पेस्ट बनाया था दोस्तों, बॉईल करके पत्तियों को पीसा था, वह इसमें मिक्स किया है। दही में दो चम्मच बथुए का पेस्ट, एक कटोरी दही, लाल मिर्ची पाउडर, जीरा पाउडर, आधा छोटी चम्मच नमक, कुछ दाने मैंने शक्कर के डाल दिए ताकि थोड़ा सा दही खट्टा मीठा हमारा बथुए का रायता तैयार हो जाए। गर्मा गर्म पराठा आप बथुए के रायते के साथ खाएं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Shikha Kitchen चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching my video.